नमस्कार आप देख रहे आर्जेनियूस कबिरधाम जीले के बाहपानी गाउं के पास सोम मारको हुए भीसम सड़क हाथसे में 18 महिला और एक पुरुस समयत 19 लोगों की मौत हो गई इस दर्दनाख हाथसे से हर कोई हैरान है वही आज सुबा से मरहा गाउं से 17-19 मजदूरों की अर्थी निकली जिसमें से 11 लोग एक ही परिवार्द से थे वही दो लोगों का अंतिम संसकार उनके ससुराल में किया गया यह मंजस देख पूरा गाउ सन्न रह गया ग्रामीनों ने नम आखो से मृतकों को अंतिम विदाई दी मृतकों के अंतिम संसकार कार्यक्रम में शामिल होने के लिए प्रदेश के उप मुख्या मंत्री विजय शर्मा भी से मरहा गाउं पहुँचे बतादे की कबीरधाम के कुगदूर थाना छेत्र के बाह पानी गाउं के पास सोम मार की दोपहर एक तेज रफ्तार पीकप अन यंत्रित होकर 20 फिट गहरे गड़े में जागीरी इस भीसम हाथसे में 18 महिला समयत 19 की मौत हो गई वही 7 से जादा लोग घायल है घायलों का उपचार जारी है हाथसे का सिकार हुए सभी आदिवासी समाज से हैं ये सभी ग्रामिन तेंदू पत्ता तोड़ने के बाद एक टीकप में सवार होकर जंगल से वापस लोट रहे थे तभी यह दरदनाक हाथसा हुआ हाथसे को लेकर राष्ट पती द्रौपती मुर्मूर प्रधान मंतरी नरेंद्र मूदी केंद्रिय ग्रीह मंतरी अमिज साह कॉंग्रेस राष्टी अध्यक्ष खडगे प्रदेश के मुख्य मंतरी विश्णु देव साय और अन्या नेताओ ने सोग जताया है यहाँ पर रुबाह पानी नाम की जगह है काफी घाट के ऊपर है वहाँ पर कलेफिरेंट हो तब उसमें नीस लोगों किंपती हो गए 18 महिला हैं और 17 तो सिमरहा से हैं और एक दल्पी से हैं और एक सिघारी से हैं यह जो हुआ है बहुत दुखत है बहु नएब लोगों双ने भी आधा to करी संवेदरा म॥े तक बादर यह इंद्टा tut नीए ब्रजी के देश्क के अधैरा उसमेदरा है घ्यार अदनिया अवनकी कुदते हैजिश एक देश के अधिनरे गरह न्त लिए हैं और ऑ्लोग सब तो लगई हुए है और हम लोग सब लगे यहां पर शिराम जी यहां पर सची यहण पर समाज के पाइजी थें, कल पुरुमक्तु मंद्रे भी यहां पर पहांच हुए थें, कौमारबजीब, विलक लगे हुए फ्लाच 스र्शन थें, कमिश्टर थे, साथ यहां पूरा प्रशाशन था, कमिश्टर थे, आईजी थे, कलेक्टर थे, SP थे, DFO थे, सब लोग यहां पर थे, सब लोग यहां पर थे, जब ने घर जब पॉरी सित्यों वजाय जा लिया है, भुस्ताय करी किने, बहुष में जो भी काम जैसे पताया को जिया है, तो मु मुखमत्री जी ने इस्पष्ट किया है, जो नहीं रहे गे हैं, उनके परिवार को पाचलाक रुपया और जो मतलब घायल हैं उनके परिवारों को, उनको पचास जार रुपया इलाज के लिए ज़िए,